कि पुरानी बातों को हमें सुनाने के लिए कह रहे हो, ना जी, मैं समेधन से लाजमी हूं मने और मैं पुरानी बातों को राजनीतिक हिसाब किताब के लिए नहीं सुना रहा, इसलिए नहीं सुना रहा कि आपके समय में भी हुआ ता हमारे समय में भी हुआ होता है, होता है का पुरानी इंसाओ को इसलिए बताना चाहता हूं कि मनिपुर की नसले इंसाओ के सभाव को जनताने जानना पड़ेगा नसले इंसा मनिपुर में जब जब होती है तब किस प्रकार से होती है वो भी जानना पड़ेगा इसलिए मैं पुरानी इंसाओं को भी रखूँगा, आपके मन में भांती नहो, शवाल ना आए कि पुराना क्यों बता रहे। माननेवर 6 साल से ।करिब करिब 6 watched this video, मनिपूर में भारती जनता-पाटी की सरकार है। मनिपूर में भारतीय जनता-पाटी सरकार बनी तब से 3 तक एक भी दिन करफिर ने डालना को मैं मेरी बात आगरा के साथ केना चाहता हूँ मनिपूर में भारतिय जनता पार्टी की सरकार के छे साल पूरे हुए छे साल में मनिपूर में एक भी दिन कर्फिय नहीं डाला हुए मनिपूर के अंदर एक भी दिन बंद नहीं रहा मनिपुर के अंदर एक भी दिन ब्लॉकेड नहीं हुआ और उगरवादी हिंसा लगबग लगबग समाप्थ हुआ इस छेष साल का भारतिय जनता पार्टी के सासन का इतियास आवाने वादे है 2021 में हमारे देश की पडोस में म्यानमार में सत्ता परिवतन हुआ और म्यानमार में वहाँ पर मिलेटरी का सासन आया डेमोकरिटिक सरकार गिर गई और वहाँ पर एक कुकी डेमोकरिटिक फंट है इसने लोगतंत्र के लिए आंदोलन चालू करा जब कुकी डेमोकरिटिक फंट ने लोगतंत्र के लिए आंदोलन चालू करा वहां की military साशन इन पर कडाई करना शुरू की दबीश बनाना शुरू की और चुकी म्यानमार की बॉर्डर free बॉर्डर है मानिवर वहां fencing नहीं है और आज से नहीं आजाद हुए तब से नहीं fencing नहीं है तो बहुत बड़ी मात्रा में मिजोरम और मनिपूर के अंदर कुकी भायों का वहां सरना थी नाते यहां आना सुरू हुआ मैं इसलिए कहना चाहता हूँ मानिवर कि कि उनका जगड़ा मनिपूर की military से था और दबीश शुरू हुई इसलिए आया म्यानमार की military से था और दबीश शुरू हुई इसलिए वो यहां पर आये मानिवर हजारों की संक्या में कुकीज आदिवासी भाई यहां आना सुरू होगी और परिवार बसने लगे कहां बसने तो जंगल में बसने लगे और एक प्रकार से मनिपूर के बाकी हिस्सों में एक असुरक्सा की भावना हुई कि हमारी जन सांखी की बजल जाए हमने उसको देठा उसी वक्त मानेवर हमने गुरू मंटाले में 2022 में निरा किया कि अब यह बॉर्डर को खुला नहीं कर सकते बॉर्डर बनानी पड़ेगी फैंसिंग करनी पड़ेगी हमने 10 किलो मेटर फैंसिंग पूरी कर दी है 60 किलो मेटर का काम चालू है और 600 किलो मेटर का सर्वे चालू है आपने 2014 तक कभी फैंसिंग नहीं की हमने दुरंदेशी से 30 में दंगे हुए 21 में ही फैंसिंग का काम सुरू कर दिया था 10 किलोमेटर ट्रायल फैंसिंग बन चुकी है 60 किलोमेटर का काम चालू है और 600 किलोमेटर का सर्वे बागी जिससे ए घुसपेट को रोका जा सके है फिर एक अंडेश्ट खड़ा होने लगा कुकि वहाँ जनसांखी की बहुत नेना एक होती है गाटी में कुकी भाई रहते हैं पहाड पर ट्राइबल भाई रहते हैं तो उनके गाटी में मता ही रहते हैं और पहाड पर कुकी और नागा ट्राइबल भाई रहते हैं तो एक जनसांखी की के बडलाव का बड़ा दबाव रहता है कि हमारी संख्या हम अलपमत में आ जाएंगे तो इसके लिए हमने लगबग लगबग जनवरी महीने से हमने वहाँ पर जितने भी सरनाती आये थे उनको परिचे पत्रक देनी की सुवाथ थी उनका थम इंप्रेशन लिया और थम इंप्रेशन और आई इंप्रेशन को वाटर लिष्ट और अधारकार के नेगेटिव लिष्ट में डालने का काम किया ऐसा नहीं है मानने वाथ कि यहां ग्रू मंत्राले के कंट्रोल में कोई आँख मूंद कर सुवा थी दोजार तेईस में बंगा हुआ 21 में हमने फैंसिंग चालू करी है 22 में हमने फैंसिंग चालू कर ले और 23 की सुरुवात में हमने थम इंप्रेशन और आइंप्रेशन लेनी की सुरुवात की और उसको भारत के वातर लिष्ट और अधार के नेगेटिव लिष्ट में डालने की फीर भी यह जिस प्रकार से संख्या बरती गई एक अशुरक्षा की भावना मतई लोकों में बे मत कहना है कि हमने क्यों नहीं करा 1968 से करा हुआ आए भाई 1968 से समझोता है भारत और ब्रह्मदेश की सरकारों के बीच में कि बॉडर के 40 किलोमेटर से जो अंदर आएगा यहां से 40 किलोमेटर से वाजा उसको पासपोर्ट नहीं चाहिए इस समझोता है वाना किसी को रोकन भी असमझोता है और इतने हजारों किलोमेटर की बॉडर में बाड़ भी नहीं लगी थी फैंसिंग भी नहीं तो संख्या बढ़ती गई और असुरक्षा बढ़ती गई इतने में एक अप्फा फेल गई 29 तारीक एप्रिल को कि 58 यह वसाहते जो थी सरनार्थियों की उसको गाउं गोसित कर दिया गया अब गाउं गोसित करने की अफ़ा से ही घाटी में बहुत बड़ा अंडेश्ट शुरू हमाने वर और वो अंडेश्ट को भी हमने माईक वाली जीपे चलाई बताया गया कि वह कोई गाउं गोसित नहीं हुआ है मगर अफ़ाय जब फिलती है त जंगल गाउं गोशित किया जंगल गाउं गोशित किया जो वसायत थे उसको तो उनको लगाए पर्मेंट अब यहीं बस दाए तो एक अंडेश्ट खड़ा हुगा उसके बाद में आग में तेल डालने का काम हाई कॉट मनिपूर के एप्रिल महिने में हाए हुए एक फैसले जσने सालों से पड़ी हुई एक लंबित पीटीशन को अचानत चलाया अचानत चलाकर ना भारत सरकार के ट्राइबल आयोग को सपत पत्र लिया, ना भारत सरकार के ट्राइबल डिपार्टमेंट का लिया, ना भारत सरकार के घुरु मंतरा लिया, ना मनिपूर सरकार का लिया और अचानक ही कह दिया कि 29 एप्रिल के पहले मताई जाती को ट्राइबल घोसिट करती चिके इस से पहार पर बहुत बड़ा अंदेश्ट हुआ ट्राइबलों में बड़ा अंदेश्ट हुआ कि अब मताई ट्राइबल बन जाएंगे तो हमारे नोकरी ओगते स्पर्दा का बाह और तीन तारीक को एक रोली के अंदर एक क्लैस होता है और क्लैस ओने के बाद दंगे चालू हूए जो अब तक असांत परिस्तिती को बनाए हूए जा आप वो क्यों नहीं गाम यह betrayed है इस तरह से आम तुलना मत करें जैक फस्तिती जन्गे दंगे है मैं आगे भी कहना चाहता हूं इसके साथ एक बहुत बड़ी बात दूसरी भी हुई है कि वहां मिलेटरी का सासन आने के बाद थोड़ी धिलास आ गई है और नार्कोटिक्स का भी बहुत बड़ी तसकरी म्यानमार की और से मनिपूर की और हुई है इसके व्यापार से भी जुलूस निकड़ा जुलूस में दोनों गुरूपों के बीच में बिल्हंत हुई और देखते देखते गाटी में और पहाड पर दोनों जगे एक दूसरे पर हमले करना इंसा करना सुरू हो गया मनिवर अब दो सवाल है कि इंसा सुरू करने के बाद क्या किया मैं उस पर आज में जाता हूँ इतनी सांती से बताऊंगा कोई जराबी मन में मैं कि किसी चीत से भगना नहीं चाहता हूँ भागना मेरा सभावी ही नहीं ही नहीं है भई नागा कुकी भी नसलिय हिंसा थी मंदिय। और उस वक्त साड़े साथ सो लोग मारे गए, दो सो लोग गायर हुए, पैटालीस हजाल लोग सरणार्थी थे और डेड़ साल तक एह हिंसा अविरत रूप से चलती रही। अब यह कहते हैं प्रद्यान मंत्री जी क्यों नहीं बोले। भई साथ सो लोग मारे गए थे, दो सो लोग गायल हुए, पैटालीस हजाल लोग सरणार्थी बने। आपको मालूम है जवाब किस ने दिया। मानेवर इनको मालूम है जवाब किस ने दिया। मुझे नहीं बोलने देते। मानेवर इतनी जगन ने गटना हुई, भारत सरकार से किसी ने मुलाकात की क्या था। टैबल मिनिस्टर गया, ना जी, समाज कल्यान विभाद के मंत्री गये, ना जी, होम मिनिस्टर का क्वेस्चन डज नोट एराईज, एमोएज गये, ना जी, अरे पूत्ते हमें कि प्रधान मंत्री क्यों नहीं गये, अरे भाई, आप जरा देखे कि नसले हिंसाओं का इत्य गया, गुरु मंत्री जवाब देने के लिए खड़े नहीं हुए, एमोएज ने जवाब दिया मान्यवर, और ये लोग प्रधान मंत्री जवाब दे वो मांग से, पूर्ला पारलामेंट होल्ड करे हुए, मान्यवर 1993 में दूसरी बार संगर्ष हुआ, मता ही पंगल संगर् गये, वो भी एक साल तक चला, और राज्य सबा में गुरु मंत्री ने जवाब दिया, बस, लोग सबा में ने, और ये कह रहे हैं, प्रधान मंत्री जवाब दे, मुलाकात की, किसी ने नहीं की, ना गुरु मंत्री ने, ना एमोएज ने, किसी ने ने की, फिर इंदर कुमा समझा रहा हूं, एक साल तक चला, चर्चा ही नहीं हुए, स्टेटमेंट भी नहीं हुए, सवाल भी सारे खारीज कर दिये गए, और ये कहते हैं, प्रधान मंत्री जवाब दे, और मैं डेवन से कह रहा हूं मानेवर, मैं जवाब देने के लिए तयार हूं, मेरी ड्यूटी है, मैं देश के प्रती जवाब दे हूं, संसत के प्रती जवाब दे हूं, विपक्स के प्रती भी जवाब दे हूं, मैं आपको जवाब देने के लिए, मुझे बोलने नहीं देते हैं, 21 प्रकार का लोग तंत्र हमाने हुए, तो अब तो बोलने ही दोगे, अब तो बोलने ह जवाब देने वाले हैं, हम महुन नहीं रखते हैं, महुन आप रखते हैं, हमें कुछ नहीं छुपाना, हमारा कोई आदमी इसमें इन्वाल नहीं है, मैं नाम बोलना नहीं चाहता, गुरु मंतिरा लेके रेकोड़ पर निताओ के नाम है, सुनना है तो बता दू आप फड़ेव करके तो बताओ तो मैं बता देता हूँ नाम सुनना है माननेवर बाद में 2004 में बाद में 2004 में मनमौन सिंग्जी थे इबोवई सिंग्जी थे लगबख 1700 लोगों के एनकाउंटर हुए 1700 लोग एक तरफा वर्दी से ऐसा वहां मानते है मैं नहीं मानता मैं तो व्योस्ता में विश्वास रखने वाला हूँ वहां लोग मानते है वर्दी से की हुई नसली इंसाथ 1700 सुप्रीम कोट ने संग्यान दिया देर सारी SITI अब निया मगर किसने जवाब दिया कोई नहीं एक चर्चा नहीं ना M.O.S. ना मिनिस्टर अब मुझे बताइए भई चिद्नमबरम साब थें और महां राज्यसभा में मेरा ही साब मांते थें मुझे बूलने नहीं देतें मैं आपके माध्यम से देश की जनता को कहना चाहता हूँ एक परिस्तिती जन्य नसलिय इंसा है इसको रादनिती का मुद्दा नहीं बनाना चाहिए और मानेवर तीन चार पांच मैं पुर्य देश को बताना चाहता हूँ इस देश के प्रधान मंत्री ने राद को चार बजे भी मुझे फोन किया है और दूसरे दिन साड़े छे बजे मुझे फोन से उठाया भी इसने इसने प्रधान मंत्री ने मुर्य कह रहे हैं मोदी जी ज्यान नहीं रख मानेवर तीन दिन तक लगातार हमने यहां से काम करने का काम किया सोला विडियो कॉन्फरेंस करी 36,000 लोग Security Forces CAPF के वहां पहुँचा है वायुसेना के विमानों का उप्योग किया चीप सेक्रेटरी बदल दिया गया डीजीपी बदल दिया गया सूरक्सा एडवाईजर भेग दिया गया चीप सेक्रेटरी भारत सरकाने बेजा डीजीपी भारत सरकाने बेजा सूरक्सा एडवाईजर भारत सरकाने ये सब चार तारिक की साम को समाप्त हो गया था तीन को हिंसा हुई चार तारिक को समाप्त हो गया था और ये कहते हैं 356 क्यों ना लगया 356 तब लगती है जब हिंसा के समय राग्जे सरकार कोपरेट न करे हमने डीजीपी बदल दिया उन्होंने भारत सरकार के डीजीपी को सुकार कर लिया हमने चीप सेक्रेटरी बदल दिया उन्होंने भारत सरकार के चीप सेक्रेटरी भेजे हूँ मैं यही कह रहा हूं समध नहों तो नहीं आएगी भी CM तब बदलना पड़ता है जब कॉपरेट न करे यह CM कॉपरेट कर रहा है BGP, सुरक्साज, सलाकार इस सब को हमने बदला है मानेवर बैट जाओ खूपिया आप इतनी चिंता करो कि मैं आसाम पड़ना जाओ मानेवर UPA के सासन में वहां नाकाबंदी की जाती थी ब्लोकेट लगाए जाते थे एक साल में 149 दिन से 30 दिन तक कब ब्लोकेट रहा पांच साल तक ब्लोकेट लगे और उस वक्त पेट्रोल के दाम 1200-1200 रुपिय तक पहुचे थे हमने 28 दिन में पूरा काम पूरा करकर रेलवे को वहां पहुचा है